desh tv की Surkhiyan में देखते हैं आज की देश विदेश की चर्चित खबरें। 15 फरवरी की सुर्खियों में पहले स्थान में है, कल दोपहर 2 बजे अमित शाह से मिलने जाएगी शाहीन बाग के प्रदर्शनकारी। शाहीन बाग से जुड़ी एक खबर सामने आई है। ताज़ा जानकारी के मुताबिक शाहीन बाग के प्रदर्शनकारियों ने फैसला किया है कि वे गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात कर अपनी बात उनके सामने रखेंगे। बताया जा रहा है कि शाहीन बाग की सभी महिला प्रदर्शनकारी दोपहर 2 बजे अपनी मांगों के साथ रविवार को गृह मंत्री के आधिकारिक आवास पर मुलाकात करने के लिए जाने वाले हैं। शाहीन बाग के प्रदर्शनकारियों की प्राथमिक मांग नागरिकता संशोधन कानून को वापस लेना बताया जा रहा है। हालांकि इस मुलाकात को लेकर गृहमंत्री कार्यालय के सूत्रों का कहना है कि उन्हें ऐसी किसी मुलाकात के लिए प्रदर्शनकारियों की तरफ से अब तक कोई अर्जी नहीं मिली है। आज के सुर्खियों में दूसरे स्थान पर है, केजरीवाल के शपथ ग्रहण में आएंगे शहीदों के परिजन। अरविंद केजरीवाल के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण समारोह में 24 घंटे से भी कम समय शेष है। केजरीवाल के सहयोगी मनीष सिसोदिया ने कहा कि शपथ ग्रहण समारोह में सिग्नेचर ब्रिज बनाने वाले आर्किटेक्ट, डीटीसी बसों में सुरक्षा करने वाले गार्ड, मोहल्ला क्लिनिक के डॉक्टर, बाइक एम्बुलेंस चलाने वाले ड्राइवर समेत दिल्ली के कई आम और खास लोगों के गेस्ट के रूप में बुलाया गया है। सिसोदिया ने शनिवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस बात की जानकारी दी। उन्होंने कहा कि दिल्ली की आम जनता के प्रतिनिधियों को शपथ ग्रहण समारोह में बुलाने का मकसद यह है कि यह एक सपना है जो सिर्फ आम आदमी पार्टी या अरविंद केजरीवाल या पार्टी के नेताओं कार्यकर्ताओं का नहीं, बल्कि इस शहर में रहने वाले हर व्यक्ति का सपना है। यह दिल्ली की जनता का सम्मान है जिन्होंने आपको इस चुनाव में इतनी बड़ी जीत दिलाई है। आज के सुर्खियों में तीसरे स्थान पर है, पीएम मोदी ने वैज्ञानिकों को दी सामाजिक समस्याओं पर ध्यान देने की सलाह। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वैज्ञानिकों से अपील की है कि वे देश के सामने मौजूद कुपोषण जैसी वर्तमान सामाजिक समस्याओं को दूर करने पर केंद्रित करें। पीएम मोदी ने वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद सोसाइटी की बैठक की अध्यक्षता करते हुए वर्चुअल प्रयोगशालाएं विकसित करने की महत्ता पर बल दिया है ताकि विज्ञान को देश के हर कोने में प्रत्येक छात्र तक ले जाया जा सके। प्रधानमंत्री कार्यालय की ओर से जारी बयान के अनुसार मोदी ने युवाओं को विज्ञान की ओर आकर्षित करने और भावी पीढ़ी में वैज्ञानिक सूझबूझ मजबूत करने की आवश्यकता पर बल दिया है। आज के सुर्खियों में चौथे स्थान पर है, गिरिराज को बीजेपी अध्यक्ष ने किया तलब। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह को तलब किया है। सूत्रों के हवाले से जेपी नड्डा ने गिरिराज सिंह को बेवजह बयानबाजी से बचने को कहा है। उन्होंने गिरिराज के बयानों पर आपत्ति जताई है। गिरिराज सिंह ने बेगूसराय के मुस्लिम बहुल इलाके में खुली जीप में सवारी की थी और भीड़ के साथ चलते हुए भारतवंशी तेरा मेरा रिश्ता क्या, जय श्री राम जय श्री राम का नारा लगाया था। अपने भाषण में गिरिराज सिंह ने नरेंद्र मोदी को भगवान का अवतार बताया था। उन्होंने भारत माता पर उंगली उठाने वालों की आंखें निकाल लेने की भी बात कही थी। आज के सुर्खियों में पांचवें स्थान पर है, महाराष्ट्र में कांग्रेस एनसीपी शिवसेना गठबंधन में फिर मतभेद।
महाराष्ट्र में सत्ताधारी गठबंधन महाविकास अघाड़ी के साझेदारों शिवसेना, कांग्रेस और एनसीपी के बीच तनातनी बढ़ती दिख रही है। मुख्यमंत्री और शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे ने एल्गार परिषद मामले में यू टर्न लेने के बाद अब एनसीपी और कांग्रेस की आपत्तियों को दरकिनार करते हुए राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर पर आगे बढ़ने का फैसला लिया है। कांग्रेस जहां एनपीआर को एनआरसी का मुखौटा करार दे रही है, वहीं एनसीपी ने भी इसे लेकर सार्वजनिक रूप से अपनी आपत्तियां दर्ज कराई है। हालांकि यह पहला मौका नहीं है जब महाराष्ट्र सत्ताधारी गठबंधन में इस तरह मतभेद दिखे हो। आज के सुर्खियों में छठवें स्थान पर है तुर्की के राष्ट्रपति को भारत का जवाब। भारत ने कश्मीर पर तुर्की के राष्ट्रपति रजब तैयब एर्दोआन की टिप्पणियों की शनिवार को आलोचना करते हुए उनसे कहा है कि वह भारत के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप न करे। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रवीश कुमार ने कहा कि जम्मू कश्मीर को लेकर तुर्की के राष्ट्रपति द्वारा दिए गए सभी संदर्भों को भारत खारिज करता है। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर भारत का अभिन्न अंग है जो उससे कभी अलग नहीं हो सकता। एर्दोआन ने शुक्रवार को पाकिस्तानी संसद में अपने संबोधन में कश्मीरियों के संघर्ष की तुलना प्रथम विश्व युद्ध के दौरान विदेशी शासन के खिलाफ तुर्कों की लड़ाई से की है। आज के सुर्खियों में सातवें स्थान पर है उमर अब्दुल्ला, महबूबा मुफ्ती के बाद पूर्व आईएएस और जम्मू कश्मीर के नेता शाह फैजल पर लगा पीएसए। भारतीय प्रशासनिक सेवा के 2011 के बैच के टॉपर और जम्मू कश्मीर पीपुल्स मूवमेंट के संस्थापक शाह फैजल पर पब्लिक सेफ्टी एक्ट लगा दिया गया है। शाह फैजल पर किन आरोपों के तहत पीएसए लगाया गया है, अभी इसकी पुष्टि नहीं हो पाई है। फैजल को पिछले साल अगस्त में दिल्ली एयरपोर्ट से हिरासत में लिया गया था, जिसके बाद उन्हें दिल्ली से श्रीनगर लाया गया और उन्हें उनके घर में नज़रबंद कर दिया गया। जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 खत्म किए जाने के बाद फैजल को उनके एक ट्वीट की वजह से हिरासत में लिया गया था। उन्होंने ट्वीट किया था कि राजनीतिक अधिकारों को फिर से पाने के लिए कश्मीर को लंबे, निरंतर और अहिंसक राजनीतिक आंदोलन की ज़रूरत है। आज के सुर्खियों में आठवें स्थान पर है लगातार चुनाव हार रही बीजेपी को आरएसएस देगी ट्यूशन। छत्तीसगढ़ में लगातार सभी चुनाव में हार रही बीजेपी को अब राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ट्यूशन लगाएगी। केंद्रीय नेतृत्व से छत्तीसगढ़ बीजेपी संगठन को यह जिम्मेदारी दी गई है। वह पार्टी के नेताओं को आरएसएस की नियमित क्लास में भेजें। छत्तीसगढ़ बीजेपी के नेताओं को केंद्रीय नेतृत्व ने हिदायत दी है कि वह नियमित रूप से संघ की पाठशाला में जाएं। दरअसल चुनाव में लगातार हार और गुटबाजी बीजेपी की छत्तीसगढ़ इकाई में आम हो गई है। यही नहीं, केंद्रीय नेताओं को लगता है कि बीजेपी के नेताओं की विचारधारा और व्यवहार ठीक वैसे ही हो गए हैं जैसे अमूमन कांग्रेस में दिखाई देती है। आज के सुर्खियों में 9वें स्थान पर है सारा और कार्तिक की लव आजकल ने धुआंधार opening. Bollywood actor Sara Ali Khan और कार्तिक आर्यन की most awaited film Love Aaj Kal आखिरकार रिलीज हो गई है। वैलेंटाइंस डे के दिन रिलीज हुई रोमांटिक फिल्म लव आजकल ने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर तूफानी कमाई के साथ शुरुआत की है। सारा और कार्तिक की ऑन स्क्रीन जोड़ी यूं तो दर्शकों को काफ़ी पसंद आ रही है, लेकिन समीक्षकों की माने तो पूरी तरह से उम्मीदों पर खरी नहीं उतर पाई है। सारा अली खान और कार्तिक आर्यन के फिल्म लव आजकल ने पहले दिन 12 करोड़ रुपए की कमाई के साथ बम्पर ओपनिंग की है। आज के सुर्खियों में 10वें स्थान पर है नेशनल रिकॉर्ड के साथ 20 किलोमीटर पैदल चाल में खिलाड़ी ने भारत को दिलाया Olympic quota. Bharat athlete Bhavna Jat ने नेशनल चैंपियनशिप की 20 किलोमीटर पैदल चाल स्पर्धा में नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाने के बाद 2020 ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर लिया है। राजस्थान की इस एथलीट ने 1 घंटे 29 मिनट 54 सेकंड के समय के साथ ही ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है। ओलंपिक क्वालिफाई करने का समय 1 घंटे 31 मिनट था। भावना ने इस तरह पिछले साल अक्टूबर में बनाए गए 1 घंटे 38 मिनट 30 सेकंड के अपने व्यक्तिगत सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन में काफ़ी सुधार किया है।
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। Desh TV, we report, you decide.